वेरी गूर्णिंग इस्टुडेंट्स, NCRT, क्लास नाइन्थ, एक्सर्साइज नमबर 1.2, कोशन नमबर 2nd, I am Asimikmar Mandal, as a teacher, सांतिपनी Air Secondary School, राजोदा, सर्फ कोशन नमबर 2nd जो है, वो हमारे लिए एक वर्ड प्रॉब्लम है, ठीक है, वर्ड प्रॉब्लम आपको कोशन मारके हमारे लिए, ठीक है, इंट्रोगेटिव सेंटेंस री प्रेजेंट हो रहा है, यहां से, the square root, कोशन में बोला है, square root, what is the mean of the square root, ठीक है, आपने जब भी square root के बारे में कुछ भी देखा है, तो मन में आया, यह signature, square root of all positive integer, मतलब मुझे सिर्प और सिर्प पॉज बोल रहा है, root 4, root 9, root 16, root 25, sir, आप बोलेंगे, sir, आपने 1, 2, 3 नहीं लिया है, बीच में आपने 5, 6, 7, but sir, आपको इन numbers की standard value पता है, इसलिए में यह example ले रहा हूँ, question में बोला है, the square root of the all positive integer, 4 का square root कितना होता, 2, 9 का कितना होता, 3, 16 का कितना होता, 4, 25 का कितना होता, 5, ठ question में बोल रहा है, the square root of all positive integers, if not gives example, मतलब कहीं ना कहीं, इस question में यह पुचा है, ठीके, the square root, ठीके, square root, किसी भी number का square root जो हता है, वो positive form में आता है, या नहीं, the square root of all positive integers is a irrational number, irrational, ठीके, कहीं ना कहीं यहां पर हम से यह बोला जाता है, irrational, question में, ठीके, क्या बोल रहा है, सर, वो आप से, ठीके, the square root of any positive, the square root of any positive number is a irrational number, सर, मैं फिर से आपको बता रहा हूं, सर, positive number तो आपको समझा गए, positive number होता, 45678910, जब इनका square root निकालेंगे, तो वो irrational, मतलब, root के form में आना चाहिए, तो आप जरा ध्यान से देखिए, क्या ये हमेशा एसा होता है, क्या, जब भी आप positive number लेते हो, तो उसका square root, एक root के form में आता है, क्या, yes or no, तो मुझे answer मिला, no, ठीके, मैं कहीं ना कहीं, ठीके, आपको answer समझा रहा हूं, question में ये बोला है, the square root of positive integer, किसी भी positive integer, का square root, एक irrational number होता है, तो irrational number किसको बोलते है, root के form म जो आता है, उसको irrational बोलते है, तो sir, आपको ये जो answer से, ये root के form में दिख रहे है, क्या, yes or no, नहीं, तो मेरा answer हो जाएगा, no, ठीके, उसने बोला है, अगर जो आपका answer no है, तो आप कुछ examples बताइए, तो मैं example ले लेता हूं sir, आपके सामने, ठीके, we have the number of examples are there, for example, root 4 equal to 2, root 9 equal to 3, root 25 equal to 5, root 36 equal to 6, और आप बोलेंगे, बड़ा number, 121 equal to 11, ठीके, आई बात समझ में सभी को, ठीके, thank you, student, next question, question number 3, जहां से देखेंगे, locate root 5 on the number line, sir, इस question में, मुझे ये बताया जा रहा है, कि root 5 को number line पर represent करना है, second, मैं कही ना कही बता सकता हूँ, root 5 क्या है, एक irrational number है, अभी तक हमने सारे rational number को, ठीके, जैसे हमने बच्चपने में 3, 4, 5, किसी को भी हम number line पर represent कर सकते थे, बट अभी मेरे पास question है, एक irrational number के form में मुझे बताना है, root 5, ठीके, number line पर कहां पर आएगा, जलिए ध्यान से देखते हैं, ठीके, simplest form में देखेंगे, ठीके, given number equal to root 5, जब मैं इस question को करूँगा, तो मेरे मन में सिर्फ और सिर्फ statement और पाइथा को रस्तरम आना चाहिए, मतलब मैं root 5 को कही ना कही 1 प्लस 4 के form में break कर सकता हूँ, सर 1 प्लस 4 लिखो हैं, 4 प्लस 1 लिखो, depends on me, ठीके, जहां ध्यास देखिए, मैं 1 को 1 का स्केर, बट 4 को 2 का स्केर लिख सकता हूँ, आपको कही ना कही बात समझा रही है, मतलब अगर जो मैं, ठीके, by use of statement of pythagoras theorem, तो कही ना कहीं, ठीके, hypotenuse square equals to perpendicular square plus base square, these implies hypotenuse equal to under the root, perpendicular square plus base square, अगर जो students, मैं इसको equation number 1, और इसको equation number 2 के form मैं upload करूँ, और मैं कही ना कहीं इन दोनों को आपस में compare करूँ, तो मैं बोल सकता हूँ, by equation, ठीके, मैं यहाँ पर लिख रहा हूँ, ठीके, by equation, कुनसे equation यूज़ करूँगा, first and second, ठीके, perpendicular will be equal of 1, and base will be equal of 2, आपको मेरी बात समझा रही है, ठीके, और इधर कितना चल रहा था, ठीके, इधर मुझे कही ना गई, ये पूरा का पूरा equivalent था, root 5 के, तो मुझे hypothesis कितना मिलेगा, hypothesis equal to root 5, समझे, student, अगर जो मैं यहाँ पर 1 plus 4 लिख रहा हूँ, तो perpendicular 1, और मुझे base 2 मिला है, बट अगर जो मैं 4 plus 1 लिखता, तो मुझे perpendicular 2 और base 1 मिल जाता, चलिए, अब मेरे बास, ठीके, एक नई problem है, सर मुझे root 5 को number line पे represent करना है, तो जरा ध्याँ से देखिए, number line मिलेब क्या होता है, यह पूरा expression जो है, यह एक number line है, टीके, mid value होती है, 0, टीके, right side सारे positive integers आएंगे, और left side सारे negative integers आएंगे, यह महलब कहीं ना कहीं, यह positive 1, positive 2, positive 3, and positive 4, then negative 1, negative 2, negative 3, and negative 4, आपको इतनी बात समझा गई, अब आप ध्याँ से देखिए, यहाँ पर मुझे perpendicular 1 चाहिए, सर, जब भी हम किसी triangle के shape को, ठीके, define करते हैं, तो आपको यह पता होगा, कि सबसे पहले base आएगा, तभी तो perpendicular draw होगा, तो base कितना दिया है, 2 unit, और perpendicular कितना दिया है, 1 unit, और यह जो होगा, यह hypotenuse मेलब root 5 के equivalent होगा, तो सर, सबसे पहले मैंने base ले लिया, कितना base ले लिया, students मुझे बताइए, ठीके, मैं base ले रहा हूँ, यह देखिए, ठीके, मैंने base ले लिया, कितना base select होगा, मैंने पास 2 unit, यह 1 unit है, और यह 1 unit है, मतलब यह पूरा party कितना होगा है, 2 unit, ठीके, यहाँ पर मुझे 1 unit perpendicular लेन अगर जो हम इस portion को calculate करें, तो यह हमको यहाँ से यहाँ तक मिल चुका है, 2 unit, कितना मिल चुका है, 2 unit, और अगर जो मैं इस perpendicular की बात करूँगा, यह perpendicular कितना होजाएगा, 1 unit, मतलब अगर जो मैं scale का use करूँ, और इसको मैं यहाँ से connect करूँ, तो यह जो value है, यह मुझे मिले नमबर लाइन पे नहीं है, तो नमबर लाइन पे नहीं है, तो मैं क्या करूँगा, मैं use करूँआ protector का, ठीके मैंने यहाँ पर protector को रखा है, और यहाँ पर मैंने indicator रखा है, मतलब simple भाषा मैं बोलूँगा, प्रकार को रखके मैंने यहाँ से एक circle draw करने की कोशिश करी, तो मुझे धीरे धीरे dot dot dot, मुझे यहाँ पर, ठीके, यहाँ पर क्या मिलेगा, cut point मिलेगा, और मैं इस cut point को, ठीके, for example मैंने इसको A नाम दे दिया, इसको B नाम दे दिया, और इसको C नाम दे दिया, तो मैं इसको D बोलूँगा, मतलब कही ना कही मुझे D पर, क्या indication मिल रहा D will be equal of root 5, ठीके, एक बार और student समझे ध्यान से, ठीके, सबसे पहले मैंने root 5 को, दो पार्ट में divide करा है, 1 प्लस 4 में, depend करता है, आप पर 1 प्लस 4 लिखे है, या 4 प्लस 1 लिखे है, ठीके, 1 प्लस 4 है, तो 4 का square होगा, 2 square, compare करा, मैंने पाइधागोर इस तरम से, तो perpendicular equal to 1, और base equal to 2, मतलब कहीं ना कहीं, base equal to कितना मिला, मुझे 2 unit, और perpendicular कितना मिला, 1, ठीके, मैंने scale, ठीके, scale की मतर्द से, जैसे इसको joint करा, तो मुझे O b equal to कितना मिलेगा, root 5, बट सर मुझे ये जो root 5 है, ये मुझे number line पे चाहिए, तो मैं किसका use करूँआ, protector का, ठीके, O को center लिया, b को मैंने r के लिया, और धीरे-धीरे आगी बढ़ाया, तो मुझे number line पे वो कहाँ पर मिल रहा है, किसी एक जगा पर cut कर रहा है, उस point को मैंने नाम दे दिया, d, मतलब कहीं ना कहीं, od, od will be equal of root 5, strengths, exercise number 1.2, example number 3, question दियावा है, locate root 3 on number line, मतलब कहीं ना कहीं, ये जो question है, इसको भी मुझे number line में represent करना है, टेके, what is the mean of the number line, number line मतलब आपको सिर्फ और सिर्फ, टेके, ये एक simple सा, टेके, आपको ये पता होगा, ये 0 है, तो ये positive तरफ कितना जाएगा, positive 1, positive 2, positive 3, positive 4, and so on, और इस तरफ कितना आएगा, negative 1, टेके, negative 2, negative 3, and negative 4, सर ध्यान से सुनिए, ध्यान से सुनिए, graphical representation में इस त तरफ negative होता है, ठीके, बट number line के case में, आप इधर positive और इधर negative भी ले सकते है, second one thing, ये जो diagram है, ये मैं rough diagram बना रहा हूँ, बट आप जब exam में, ये अपनी fair copy में note करेंगे, तो इसको particular, ठीके, equal parts से बनाएगे, मतलब कहीना कहीं, scale pencil का आपको यूज करना पड़ेगा, now, ठी ठीके, मुझे number क्या दियावा है, मुझे number है, root 3, ठीके, मैं root 3 को, ठीके, root 3 को, मैं कहीना कहीं, one plus two, या two plus one लिख सकता हूँ, ठीके, I repeat my statement, मैं या तो, ठीके, one plus two, ठीके, ध्यास सुनिये, या two plus one लिख सकता हूँ, तो अगर जो मैं root 3 को, ठीके, one plus two लिख चुका हूँ, तो मुझे 1 plus 2 मतलब root 2 का whole square और 1 का whole square बात समझा रही है अब सरी ये जो मेरा statement आ चुका है मैं इसको compare करूँआ ठीके by statement of pythagoras theorem क्या होता pythagoras theorem ठीके hypotenuse square equals to under the root perpendicular square plus base square ठीके चले जाए धिरे धिरे देखते हैं ठीके by equation first and second by equation first and second ठीके hypotenuse मुझे कितना मिल रहा है root 3 ठीके सभी को दीख रहा होगा perpendicular की position पे कितना दीख रहा है 1 और base की position पे मुझे कितना दीख रहा है root 2 तो सर मेरे पास एक और बड़ी समस्या आ गई मुझे root 2 को represent करना पड़ेगा ध्यान से सुनिए सर मुझे मुझे पेले किसको represent करना पड़ेगा root 2 को तो root 2 के लिए फिर से कहीना कई हम rough में जाते हैं ठीके आराम से देखिए ठीके rough में root 2 कितना होगा सर 1 प्लस 1 मतलब कहीना कहीं 1 का square प्लस 1 का square हराम से देखिए सर ठीके बिलकुल मुझे यहाँ पर base कितना लेना है root 2 और root 2 भी एक irrational number होता है तो मुझे कहीना कहीं पिले root 2 को number line पे represent करना पड़ेगा फिर root 2 के basis पे उसकी मदद से मैं root 3 को represent करूँगा सर इस case में perpendicular कितना है ले लिया one unit और perpendicular भी कितना ले लिया मैंने one unit आप सब देख पा रहोंगे ठीकी मैंने base भी कितना ले लिया one unit और perpendicular भी कितना ले लिया है मैंने one unit जब मैं इस दोनों को ठीकी ऐम इस दोनों को यहाँ पर connect करूँगा तो इस condition में यह जो हाइपोटेनियस होगा यह कितना होगा रूट टू सर मैं बता रहा हूं यह कोशन लास्ट कोशन के कंपरीजन में 300 टाइम्स डिफरेंट है ठीक है और डिफिकल्ट भी इसलिए जरा ध्यास देखें मेरा कोशन था रूट थ्री तो मैंने रूट थ्री को डिस्ट्रिबूट कर है तो मैं इसको केसे रिप्रेजेंट करों तो मैं रुखो पहले तो रूट 2 को अप्लोड करना पड़ेगा बात समझा रही है तो रूट 2 को मैं कितना लिखूंगा 1 प्लस 1 ठीक है 1 प्लस 1 मतलब परपेंटिकुलर भी 1 और बेस भी 1 है पिर मैं क्या यूज़ करूंगा मैं capital A, इसको मैं capital B और इसको C से denote कर रहा हूँ मतलब मैंचे C पर कितना मिल चुका है मुझे C पर मतलब मैं कही ना कोई इस question में OC equal to root 2 बोल सकता हूँ ठीक है चली अब मैंने base find out कर लिया base मतलब कितना root 2 और मेरे पास root 2 कितना चुका OC आपको मेरी बात समझा रही है ठीक है now OC जो है मेरा base हो चुका है और perpendicular कितना लेना है 1 मतलब कही ना कहीं इस पर वापिस से perpendicular draw होगा उसका unit कितनी होगी 1 आरी student समझ में ठीक है अब मैं ये जो point मिला मुझे D कौन सा point मिला मुझे D तो मैं O और D को connect करूँगा ठीक है I hope आपको समझाया होगा और O D जो है मेरे पास ठीक है according to the question O D कितना आ जाएगा O से D मेरे लिए होगया root 3 आरी बात समझ में पर ये जो O D है ये D कहांपर मिला मुझे आस्मान पे मुझे कहांपर लेना है number line पे तो मैं वापिस से protector का use करूँगा ठीक है O को central लूँगा ठीक है D से जैसे draw करूँगा ठीक है तो कही ना कही मेरा ठीक है आरी बात समझ में तो ये मेरे लिए कितना हो चुका है इस point को मैंने नाम दे दिया E कितना नाम दे दिया E और ये जो मेरा E है इस trend मैं फिर से बता रहा हूँ इस question के लिए sir root 3 मतलब होता है 1 plus 2 तो 1 मतलब 1 का square और 2 मतलब होता है root 2 का square sir यहाँ पर एक और problem आ गई मुझे root 2 नहीं बता तो पहले मैंने root 2 को represent कर रहा है ठीक है ये C किसको represent कर रहा है root 2 को तो ये मेरे लिए हो गया base फिर मैंने root 2 पर एक perpendicular डाला है 1 कितना unit का है 1 और O से D को मैंने match करा तब जाएकि मुझे मिला है root 3 ठीक है I hope आज के lecture में आपको exercise number 1.2 समझ आई होगी Thank you so much